आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ चटपटा चना नमकिन के रेसिपी बरसात का मोसम शुरू हो चुका है ऐसे में जब बारिश होती है तो हम ही कुछ चटपटा और क्रंची सा खाने का मन करता है तो ऐसे में अगर आप इन सिंपल से चने को बनाएंगे इस तरह से तो अपने आपको खाने से रोक नहीं पाएंगे और चना खाना बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है तो चली आज चने की रेसिपी बनाना शुरू करते हैं हेलो इप्रिवान मैं हूँ पूनम और आप सभी कस्वागत है आपके अपने चैनल तप आफेक्टेवल में तो यहाँ पर हम नमकीन भूने चने बनाने के लिए ले रहे हैं इस तरह से मार्केट में मिलने वाले भूने चने इन चनों को आप ग्रोसरी शॉप से आराम से पर्चेस कर सकते हो इनके उपर छिलका होता है आप चाहो तो उसे उतार भी सकते हो मैं इसे इसी तरह से ले रही हूँ अगर बहुत ज़्यादा छिलका है तो आप इसे निकाल सकते हो तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं तो सबसे पहले एक पैन लेकर हम उसे गरम कर लेंगे उसमें वन टीस्पून ऑईल डालेंगे ऑईल हमें बहुत जादा इस्तमाल नहीं करना है अब इसके अंदर हम डाल देंगे भूने चने और जैसे जैसे यह अच्छे से रोस्ट हो जाएँगे यह क्रंची बन जाएँगे तो अब हम इसमें डालेंगे नमक तो नमक का इस्तमाल हमें बहुत कम करना है क्योंकि हम इसके अंदर दालने वाले पैरी-पैरी मसाला उसके नंदर भी थोड़ा सा सॉल्ट होता है तो हम इसमें डालेंगे 1-4 टीस्पून नमक और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे अच्छे से इसे लगबग 5-6 मिनिट के लिए हम भून लेंगे ताकि बहुत ही बढ़ी आए क्रंची हो जाए अब इसके अंदर डालेंगे पेरी-पेरी मसाला 1 टीस्पून मैंने आप पर पेरी-पेरी मसाले का इस्तमाल किया है अगर आपके पास पेरी-पेरी मसाला ना हो तो आप लाल मिर्च पाउडर नमक और चाट मसाले के साथ भी इसे बना सकते हो और पेरी-पेरी मसाला घर पर कैसे बनाया जाता है, उसकी रेसिपी मेरी चैनल पर अविलेबल है, उसकी लिंक में आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ जाकर देख सकते हूँ, तो चलिए चने बन चुके हैं, आप फ्लिम को आफ करकर इसे मिटा मैं झाओ के लोदी करने इसे नहीं आपको आपको डहाँ कर देख सकते हैं, श्याम आपको एन यूरी चंटीरा इसे बनापको पार में हैं उसक्ते हैं अनुम्हें पर का दोन तो तूमाच्पटा सwald क।के लिए ऑा उसकी आपको तो पूमाचा थागी उस्जा उसकी नहाँ